Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं इस यूट्यूब चैनल के वीडियो में ये आपको बताने वाला हूं कि Sophos XG firewall version 18 में हम कैसे डोमेन ज्वाइन करते हैं या कैसे हम यूजर्स ग्रुप को इंपोर्ट करते हैं Sophos XG firewall में। तो मेरा आज इसी टॉपिक पे कंप्लीट वीडियो है जिसमें मैं सर्वर भी बनाऊंगा, आपको डोमेन में ऐड करना सिखाऊंगा और डोमेन में कैसे इंपोर्ट करते हैं क्लाइंट को, डोमेन यूजर्स को, डोमेन ग्रुप को, डोमेन OU को, वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं इस यूट्यूब चैनल वीडियो को। तो सबसे पहले आपको अपने फायरवॉल में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको ऑथेंटिकेशन पे आना है। ऑथेंटिकेशन कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आता है ऑथेंटिकेशन। ऑथेंटिकेशन के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिसे मैं एक एक करके आपको डिस्क्राइब करूंगा। फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन होता है कि सर्वर। सर्वर यहाँ पे हमको वो सर्वर ऐड करना है, domain server, जिस सर्वर से, जिस जो domain server है जहां से हमको सारे यूजर्स को इस Active Directory को इसमें ऐड करना है। तो Active Directory के लिए यहाँ पे सर्विसेज है और इस सर्विसेज में बताता है कि क्या-क्या सर्विसेज आप यूज करना चाहते हैं। तो अभी आपको मैं दिखा दूं कि यहाँ पे ग्रुप है। अभी आ, आप देख सकते हैं कि आ, थोड़ा सा स्लो है गाइस। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास तीन ही ग्रुप है जो फायरवॉल Sophos firewall का डिफॉल्ट ग्रुप है। और यूजर्स में मैं अगर मैं आपको दिखाना चाहूंगा तो यूजर्स में मैं दिखा दूं, क्योंकि मैं अभी डोमेन ज्वाइन करने वाला हूं। ज्वाइन करने से पहले आपको सारी चीजें दिखा दूं तो ऐसा ना हो कि बाद में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो कि मैंने पहले से ऐड करके रखा था। गाइज मैं अपने इस यूट्यूब चैनल वीडियो में जो भी लाता हूं एकदम रियल लाता हूं, कहीं कोई फेक नहीं लाता हूं। आप मेरे सारे वीडियो को आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपने domain server को ऐड करेंगे। तो ऐड करने के जो जो प्रोसीजर है जैसे मैं बताऊंगा आप भी अपने domain server को इसी प्रकार से ऐड करना है। तो सबसे पहले आपको सर्वर्स पे जाना है। सर्वर पे जाने के बाद ऐड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ डिटेल्स आ जाएंगी जिनका डिटेल्स हम आप बताते हैं कि आपको डिटेल ये कहाँ से कलेक्ट करना है। तो अब हम क्या करते हैं, अपने domain server को कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से आ, मैंने ये domain server को एक्सेस कर रहा हूँ। अब यहाँ से क्या मेरे domain server का आईपी है one nine two one sixty eight one one two dot one thirty. Same series में मेरा फायरवॉल है तो ये प्रॉपर तरीके से हो जाएगा। जब अगर आप जिस डोमेन को ज्वाइन करेंगे, डोमेन और फायरवॉल आपका सेम नेटवर्क में होना चाहिए। इस, इसका आपको आ, मतलब आ, ध्यान देना है, ऐसा नहीं तो प्रॉब्लम आ सकती है आपको। तो यहाँ पे क्या करना पड़ा, मैंने इन्फोटेज इस तरह से गाइस domain server को लॉगिन करते हैं और यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर डालना था आपके डोमेन का नाम, मेरे डोमेन का नाम इन्फोटेज स्लैश एडमिनिस्ट्रेटर यूजर नाम। अब इस डोमेन इसका पासवर्ड अब हमने डाल दिया। अब देखिए ये हमारा domain server में सक्सेसफुली लॉगिन हो रहा है। तो गाइज इसी प्रकार से आपको भी अपने domain server में लॉगिन करना है। जो प्रोसीजर मैं बता रहा हूं सेम ये प्रोसीजर आपको फॉलो करना है। अगर इसमें आपको कहीं भी कुछ प्रॉब्लम रहेगी तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट आपको जो भी मेरे से हो सकेगा मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करूंगा। तो गाइज मैं अभी अपने domain server में आ गया हूं। अब मैं इसमें आपको कुछ दिखाना चाहता हूं कि मैं क्या-क्या मेरे पास यूजर्स है जिनको मैं यहाँ पे इंपोर्ट करने वाला हूं या कैसे करते हैं या डिटेल कहां से कलेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एक मैं फोल्डर पे क्लिक कर लेता हूं।
तो यहाँ पे मेरा ये फोल्डर दिस पीसी ओपन हो रहा है गाइस। अब यहाँ पे आपको देखिए net BIOS name, computer name, domain name, ये सारी डिटेल ना आपको यहाँ से भी गाइस मिल जाती है। इसके ऊपर आपको जस्ट राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के प्रॉपर्टीज पे आपको क्लिक कर देना है। अब जब प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे ना देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं computer name administrator, computer full name administrator dot Infotech dot com, computer description test है, डोमेन नेम इन्फोटेक डॉट कॉम है। तो ये हमारे डोमेन की सारी डिटेल यहाँ से मिल गई। और भी हमको डिटेल चाहिए तो हम यहाँ पे टूल्स पे क्लिक करेंगे, सर्वर मैनेजर पे जाएंगे। यहाँ से मैं बता दूं कि और क्या क्या डिटेल हमको कलेक्ट करनी पड़ती है। सर्वर मैनेजर पे गाइस जाने के बाद हमको यहाँ पे अभी सर्वर मैनेजर प्रॉपरली ओपन हो रहा है, इसमें कुछ आ, कुछ ही टाइम लगते गाइस। तो इसके बाद आपको यहाँ पे जब सर्वर मैनेजर पे हम आ जाएंगे गाइस तो यहाँ पे जो टूल्स है इस पे टूल्स पे हमको जस्ट क्लिक करना। अभी आ, हमारा डैशबोर्ड रेडी नहीं हुआ है प्रॉपर, तो टूल्स पे क्लिक करने में Active Directory and users group पे जाना है। तो Active Directory के जो हम जो Active Directory हमारी है उसको हम अपने फायरवॉल में इंपोर्ट करने वाले हैं, एक तरीके से बोल सकते हैं इसको ज्वाइन करने वाले हैं। तो Active Directory पे मैंने क्लिक कर दिया गाइस, थोड़ा सा स्लो परफॉर्मेंस दे रहा है, इसको लिए सॉरी गाइस, एक्चुअली थोड़ा सा सिस्टम स्लो हो गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने ये मेरा डोमेन नेम है infotech dot com. इस डोमेन के अंदर मैंने अकाउंट डिपार्टमेंट, बिल्डिंग, फिर सिविल, कंप्यूटर, ये सारे IT, user, HR, local computer, इतने सारे मैंने इसके अंदर ग्रुप बनाया है, ग्रुप के अंदर यूजर डाल दिए। तो आपके जो भी डोमेन यूजर रहेगा, ये सारी चीजें मैं एक एक करके आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या चीजें इंपोर्ट हुई, क्या क्या नहीं हुई। अब हम चले जाते हैं अपने डोमेन, अपने फायरवॉल में। फायरवॉल मानने के बाद हम यहाँ से क्या करने वाले गाइस, यहाँ से आपको एक एक चीज, हम यहाँ से Active Directory ऐड करने वाले हैं, domain server ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको डाउन, अब यहाँ पे सर्वर नेम पूछ रहा है, तो सर्वर नेम आपको यहाँ पे जो है आ, मेरा सर्वर नेम एडमिनिस्ट्रेटर है, तो आपको यहाँ पे सर्वर नेम एडमिनिस्ट्रेटर डालना पड़ेगा, सर्वर नेम। अब सर्वर आईपी गाइस यहाँ से पूछ रहा था, यहाँ पे सर्वर की आईपी क्या है, मैंने अभी आपको दिखाया था, तो उस सर्वर का आईपी मेरा one nine two one six two one one two dot one thirty. तो सर्वर आईपी आप देख सकते हैं यहाँ पे है, ये सर्वर मेरा आईपी है, यहाँ पे आप देख लीजिए सर्वर आईपी दिख रही है, ये सर्वर आईपी आप यहाँ पे डाल देंगे। अब यहाँ से आपको प्लेन रखना है, प्लेन रखेंगे और आपका यहाँ पे पोर्ट 389 यही पोर्ट रहेगा। नेट बायोस नेम में आपको यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर डाल दीजिए और यहाँ पे आपका आ जाएगा गाइस एडमिनिस्ट्रेटर। यहाँ पे भी आपको यूजर नेम डालना है गाइस, जो मैं आपको बता रहा हूं, जिस तरह से बताते जाऊंगा आपको।
इसमें और बाकी कोई ऐसी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो जैसे जैसे मैं बताते जाऊंगा वो आपको करना है गाइज, है ना। अब यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर हम डालते हैं, अब एडमिनिस्ट्रेटर का हमको यहाँ पे पासवर्ड डाल देना। अब हमारा पासवर्ड जो है गाइज, यहाँ पे हम जो पासवर्ड रखे हैं वो पासवर्ड हमको डालना है। तो हमारा जो डोमेन का पासवर्ड है यहाँ पे हम अपना डोमेन पासवर्ड मेंशन कर देते हैं, है ना। अब यहाँ पे आप कुछ नहीं दे सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे आपका पूछ रहा है कि डोमेन नेम, तो डोमेन नेम जो हमारा है infotech डॉट कॉम, ये हमारा डोमेन नेम है। जिसे जैसे जैसे मैं देते जाऊंगा गाइज आपको उसी प्रकार से करना है और इसमें कुछ नहीं करना। सॉरी गाइज, इसमें नेट बायोस नेम में हमारा आ जाएगा यहाँ पे इन्फोटेच, इन्फोटेच डॉट आ जाएगा और ये डोमेन नेम है। अब यहाँ पे हमको डोमेन ऐड करना है, तो डोमेन का जो ना क्वेरी होती है उसको भी ऐड करना पड़ता है। तो इसमें कैसे लिखते हैं, DC equal to infotech comma DC dash com, इस तरह से ऐड करते हैं। तो आप, आप अपना यहाँ पे डीसी लगा के अपने डोमेन नेम डाल देंगे, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर डीसी लगा के आपका डॉट लोकल या डॉट कॉम डॉट इन है वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देना और इसको ऐड कर देना है। हमने, मैं एक बार वापस वेरीफाई कर दूं, हमने यहाँ पे सर्वर टाइप में Active Directory, सर्वर नेम में एडमिनिस्ट्रेटर रख दिया, सर्वर आईपी में एडमिनिस्ट्रेटर का हम ये कैपिटल रख देते हैं या स्मॉल ही रहने देते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फिर यहाँ पे हमने सर्वर आईपी रख दिया, प्लेन रख दिया, पोर्ट नंबर यहाँ पे आ गया, नेट बायोस नेम में इन्फोटेच है और यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर हमने रख दिया और फिर हमने इसको कर दिया। अब टेस्ट कनेक्शन हम करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम टेस्ट कनेक्शन पे क्लिक करेंगे, हमारा कनेक्शन हो रहा है नहीं हमको पता चल जाए कि प्रॉपर हमने किया या कहीं पे कुछ प्रॉब्लम है। तो टेस्ट कनेक्शन आप देख सकते हैं, device AD server connectivity tested successfully. अब हमारा कनेक्शन टेस्टेड सक्सेसफुली आ गया है, हमने यही कॉन्फ़िगरेशन किया, इसके अलावा कुछ नहीं किया गया, आप देख सकते हैं। अब हमको कर देना है इसको सेव, अब हमको इस पर सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे जैसे क्लिक करेंगे गाइज तो ऑटोमेटिक ये प्रॉम्प्ट बंद होकर नया एक डिस्प्ले हो जाएगा। आप देख सकते हैं AD server administrator has been added successfully. अभी आ गया। अब यहाँ पे वर्जन 18 में ये मैसेज देता है, बट इससे कोई प्रॉब्लम नहीं। Server using in insecure plain text ये आता है, आप किसी भी वर्जन 18 के फायरवॉल में ऐड करेंगे तो। अब हमने क्या किया, domain server ऐड कर लिया। अब हमको यूजर्स इसके अंदर इंपोर्ट करना है, तो यूजर इंपोर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको इस आइकॉन पे, अभी मैं ऐड करने के बाद भी आपको दिखा दूं कि यहाँ पे ग्रुप में आप पे देखेंगे, आप यहाँ पे ग्रुप पे देखेंगे ग्रुप में कुछ नहीं है, और आप यहाँ पे यूजर्स में भी देख रहे हैं यूजर्स का पेज लोड ले रहा है गाइस, तो यहाँ पे भी यूजर्स में कुछ नहीं है। अब मैं जैसे ही इंपोर्ट करूंगा तो ग्रुप में देखेंगे ना कि ढेर सारे ग्रुप और यूजर्स ऑटोमेटिकली उसमें जुड़ जाएंगे। तो हम कैसे Active Directory के यूजर्स को सोफोस फायरवॉल में इंटीग्रेट करते हैं। मैंने Active Directory बता दिया, अब Active Directory के जो यूजर्स हमने बनाए उसको कैसे हम इसमें इंपोर्ट करते हैं वो बताने वाला हूं। तो अब ये आपको यहाँ पे क्लिक करना है इंपोर्ट पे। इंपोर्ट पे जैसे क्लिक करेंगे गाइज, एक आपके पास एक नया पेज ओपन होगा। इस पेज में जो जो डिटेल्स मांगते जाएगा हमको वो सारी डिटेल फिल करनी है। अब यहाँ पे बोला प्रोवाइड बेस्ट डीएन ग्रुप, अब हमको यहाँ पे स्टार्ट क्लिक कर देना है। एक एक स्टेप में एक एक डिटेल हमसे पूछते जाएगा, हम वो सारी डिटेल फिल करते चले जाएंगे। तो हमने नेक्स्ट किया। अब यहाँ पे क्वेरी पूछ रहा है कि क्या डालना है। अब हमने हम अपना डोमेन नेम डालेंगे DC dash info tech comma DC dash com, ये आपको डालना है। यहाँ पे डीसी कॉमन है और इक्वल टू कॉमन है, फिर यहाँ पे डोमेन नेम आ जाएगा आपका, और फिर कॉमा कॉमन है, फिर उसके बाद डीसी, फिर आपका com dot local dot in O R G जो भी आप यहाँ पे मेंशन करते हैं। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो अभी हम इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। अभी देखिए यहाँ पे वेटिंग फिर लिख रहा है। अब नेक्स्ट पेज पे हम मूव हो जाएंगे। ये एक विजार्ड है जिसके थ्रू हम Active Directory के जितने भी यूजर्स हैं उनको हम अपने फायरवॉल में यूजर्स ग्रुप जो भी है वो सारे यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएंगे गाइज। तो ये थोड़ा सा टाइम लेता है। अब यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे देखिए built in user, HR, local administrator, local controller, accounts, HR, sales, civil, IT। अब मैं यहाँ पे एक्टिव domain server में आ जाऊं, आपको यहाँ दिखा दूं, आप देख लीजिए यहाँ पे अकाउंट्स, ये सारे यूजर्स जो मैंने वहां पे दिखाए वो सारे यूजर्स ऑटोमेटिकली वहां पे आ गए हैं। अब हमको क्या करना है, जो जो चाहिए आप उसको चेक बॉक्स कर सकते हो, लेकिन मैं सबको चेक बॉक्स कर लेता हूं। मैंने पर्टिकुलर एक साथ में सभी लोगों को सिलेक्ट कर लिया। अब हम नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करेंगे गाइज तो नया ऑप्शन हमारे सामने आ जाएगा पॉलिसी का। इनको क्या पॉलिसी अप्लाई करनी है, हम यहाँ पे पॉलिसी सब ऑल अलाउ रखते हैं, इसमें कोई भी पॉलिसी में चेंजेस नहीं करते हैं। नेक्स्ट कर देते हैं हम। जैसे जैसे मैं बता रहा हूं आपको सेम ऐसे ही करना है और आपको 100% कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी और आपका प्रॉपर तरीके से डोमेन से Active Directory आपके फायरवॉल से इंटीग्रेट हो जाएगा। अब यहाँ पे हमको डिटेल दे रहा है कि ये सारे यूजर्स हैं जो आपने सक्सेसफुली ऐड कर दिया, उनके O U, I T, D C, Infotech सारे डिटेल आ गई, OU वगैरह सब आ गए। अब इसको हमको कर देना है। अब यहाँ पे देखिए कॉमन पॉलिसी अप्लाई हो गई है और हम इसको data transfer policy select here, अब इसको हम कर देंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट करेंगे तो ये पूछ रहा group display summary will be migrate to the device, are you sure you want to continue. अब आपको कर देना है ओके। अब जैसे हम ओके पे क्लिक करेंगे गाइस, अब ये प्रोसेस हो रही है, हम एक बार और कर देते हैं इसको। ये थोड़ा सा आ, थोड़ा कुछ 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 सेकंड्स लेते हैं, उसके बाद ये आ, मैं हमको एक मैसेज आ जाएगा। आप देख सकते हैं इंपोर्टिंग ग्रुप विजार्ड और यहाँ पे वेटिंग डिस्प्ले के लिए, तो हमने वेटिंग फॉर डिस्प्ले यहाँ पे मैसेज आ रहा है गाइस। अभी थोड़ा टाइम में हमको एक पेज डिस्प्ले हो जाएगा।
जो प्रोसीजर मैंने बता रहा हूँ गाइज आपको सेम वही प्रोसीजर करना है। आ, हमने दो बार क्लिक किया, इसके लिए फेल्ड विजार्ड बता रहा है, import group will open, existing list will be group. अब हम इसको क्लोज कर देते हैं और हम यहाँ पे सीधा ग्रुप पे क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ग्रुप पे क्लिक करेंगे गाइज तो यहाँ पे जो हमने ग्रुप वहां पे इंपोर्ट किया हुआ था वो सारे यूजर्स हमको यहाँ पे दिख जाएंगे। मैं एक एक करके आपको वो भी डिस्प्ले करूंगा कि कौन सा यूजर्स ऐड हुआ या नहीं हुआ, आपको हम उसको टैली कर सकते हैं, देख सकते हैं कि हमने जो कॉन्फ़िगरेशन आपको बताया है वो प्रॉपर हुआ नहीं। अब आप देख सकते हैं कि ये इन्फोटेज डॉट कॉम अभी तक यहाँ पे कुछ नहीं था, अब यहाँ पे auto Infotech build and administrator users, देखिए गाइज आप देख सकते हैं कि मैंने जो जो आप लोग को बताया था वो सारे यूजर्स यहाँ पे आ गए हैं। तो इसी प्रकार से गाइज आपको भी करना, जो मैं ऑप्शन बता रहा हूं इससे आ, मतलब आप ट्राई करेंगे तो आपको मेरे हिसाब से आ, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और आपको प्रॉपर तरीके से अपने डोमेन को इंटीग्रेट कर सकते हैं सोफोस फायरवॉल से। तो इस वीडियो में गाइज मैं इतना ही बताना बताने वाला हूं। और अभी देखिए मेरे सारे ग्रुप्स आ गए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो जो मैंने यहाँ पे आपको डिटेल बताया था मैं एक बार मैच करके आपको दिखाना चाहता हूँ कि मैंने जो जो डिटेल बताया था वो प्रॉपर तरीके से आए हैं या नहीं आए हैं। तो एक बार जस्ट ओपन गाइज मैं आपको एक एक चीजें वेरीफाई कर दूं। आप देख सकते हैं कि अभी धीरे धीरे आ रहा है, अभी इससे पहले थोड़ा सा आया था, अभी जैसे जैसे पेज रिफ्रेश होता जाएगा वैसे वैसे यहाँ पे यूजर्स बढ़ते। अभी देख सकते हैं परफॉर्मेंस मॉनिटर ये इतने हैं। अब मैं वापस रिफ्रेश कर देता हूँ, इसको रिफ्रेश कर देता हूँ जस्ट मैं यहाँ से मैं दूसरे पेज पे क्लिक कर लेता हूँ, फिर वापस क्लिक किसी पेज पे करूंगा तो आप देखेंगे कि और भी यूजर्स आ गए हैं। मैं वापस ग्रुप में आ जाता हूं तो एक एक करके वो सिंक्रोनाइज कर रहा है पीछे से बैकएंड में फायरवॉल। तो जो भी domain server जितने भी डेटा है वो सारे आपके डिस्प्ले हो जाएंगे सोफोस फायरवॉल में। तो आप देखेंगे कि और भी बहुत सारे यूजर्स यहाँ पे आ गए हैं। देखिए अभी यहाँ तक हमने दिखाया था परफॉर्मेंस आईआईएससी यूजर आ गया और रिप रिप्लिकेटर यूजर आ गया, गेस्ट यूजर आ गया, प्रिंटर ऑपरेटर आ गया। ये सारे जो हमारे domain server है ना वहां से उठा रहा है एडमिनिस्ट्रेटर यूजर्स इन्फोटेज डॉट कॉम। ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये यूजर्स यहाँ से कॉपी कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे ये सारे सारे यूजर्स अभी थोड़े टाइम में सेल्स और ये सारे यूजर्स जो है ना वो एक एक करके एक एक करके सब आ जाएंगे यहाँ पे। तो गाइज यही मैं कहना चाहता था कि जैसे मैं बता रहा हूँ सेम आपको इसी प्रकार से कॉन्फ़िगरेशन करना है। अगर मैं आपको कहीं कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का 100% रिप्लाई करूंगा और मैं कोशिश इतना करूंगा कि आपको कहीं प्रॉब्लम ना हो और आपके सारे कॉन्फ़िगरेशन प्रॉपर तरीके से हो पाए। अब मैं वापस, सॉरी गाइस, मैं यहाँ पे आ, कुछ <laughs> अलग ऑप्शन पे क्लिक कर दिया जिसकी वजह से थोड़ा सा आ, कुछ अलग डिस्प्ले हो रहा था। तो एक बार और मेरा अभी अभी ये लोडिंग ही ले रहा है पेज मेरा, तो थोड़ा सा टाइम लगता है इसमें एक बार सिंक्रोनाइज होने में। जब प्रॉपर तरीके से एक बार सिंक्रोनाइज हो जाता है तो करीब करीब सारे यूजर्स ही उठा लेता है। अब देख लीजिए यहाँ पे कुछ ना कुछ और यूजर्स यहाँ पे प्लस हो गए होंगे। तो एक एक करके यूजर से कॉपी कर रहे हैं। मेरा नेक्स्ट पेज में भी जो एचआर और सेल्स मैंने बनाया था वो सारे यूजर्स भी यहाँ पे करीब करीब ले लिया है। तो गाइज इसी प्रकार से आपको भी करना है। अगर मैं कहीं आपको प्रॉब्लम होती है डोमेन को सिंक्रोनाइज करने में या डोमेन आप नहीं ऐड कर पा रहे हैं या आपको कुछ एरर मैसेज आ रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा गाइज। तो इससे इतने इसमें यही कॉन्फ़िगरेशन होता है, इसके अलावा कुछ नहीं होता है। मैंने आपको लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाया गाइज। मेरे मैंने domain server क्रिएट किया जिसपे मैंने आपको सारी पॉलिसी बनाई। ये मेरा domain server है, यहाँ से मैंने यूजर्स बनाए, पॉलिसी बनाई, फिर उसको मैंने अप्लाई करा, फिर आप लोग को दिखाया कि कैसे हमने हम करते हैं डोमेन Active Directory को फायरवॉल से अटैच कैसे करते हैं। तो इस वीडियो में गाइज इतना ही। तो चलिए चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।